मैं, एक नमबर से हर बार रह जाती हूं, बहुत महनत की है CETAT में, बट फिर भी क्या करना चाहिए, तो आप एक नमबर से नहीं रहना है, आपको आपको 10 नमबर, 20 नमबर एक्स्ट्रा लेकर आने है, वो जो स्लेबस है, अगर आप CETAT में सिर्फ स्लेबस से पढ़ लेते हैं और प्रिवियस यर देख लेते हैं, इनफ हो जाएगा, हैना, CETAT, कुछ नहीं करना, आँख बंद करके, कोई-कोई extra तिगडम नहीं लगानी, एक तो स्लेबस पर स्टिक करना है, ऐसा ना हो, आप पढ़ रहे हो, सर्वनाम और संग्या, और वो एक नमबर में ही आ रहे है, पता चल रहे हैं, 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 NCRT आ रहे हैं, और प्रिवियस यर, क्वेशन, that's it, खतम कहानी, और कुछ नहीं बढ़ना आपको, और इस स्लेबस पढ़ेंगे, तो आपको समझा जाएगा, कि NCRT is important है, उसकी भ 23, 23 out of 30 आते हैं, पर पहुंच जाती हैं, यह बहुत सारी लोगों का question है, कि जब साथ में discussion हो रहा होता है, तो आपके पूरे-पूरे number आते हैं, सारे question सही हो जाते हैं, लेकिन जब आप खुद करते हैं, तो इसमें दो reason हो सकते हैं, एक तो यह हो सकता है, एक तो यह हो सकता read करके, समझ नहीं पा रहे हैं, उसका context, तो यह practice सही होगा, कि जब आप ज़्यादा questions practice करेंगे, तो वो किस संदर्म में पूछा गया है, क्योंकि जिस तरह से मैं पढ़ती हूँ, तो आपको तुनन समझ आ जाता होगा, क्योंकि मेरा अपना experience है, या जो भी expertise कह लिजए, whatever it but, जब आप करेंगे, या कोई भी teacher, लेकिन जब आप करेंगे, तो वो context समझने में, वो पढ़के, आप सही संदर्म में समझ पा रहे हो कि नहीं, उसके लिए भी practice चाहिए होगी, तो इसके दो ही reason हो सकते, सीटेट का form कब से फिल, मुझे लगता है September तक खीच देंगे